नमस्कार, आप देख रहे हैं mobile news 24। मैं हूं अभिषेक कुमार। पहले चरण, दूसरे चरण और उसके बाद अब तीसरे चरण bihar vidhansabha chunav में हम पहुंच गए हैं और आप आपको दिखाते हैं कि मिथिलांचल का जो ये बेल्ट है किस तरह हरियाली है। खेतों में आजकल धान की कटाई चल रही है और नेताजी chunavi prachar में गांव-गांव, घर-घर घूम रहे हैं। और गांव भी ऐसा है कि आप देखेंगे ये जो पूरा क्षेत्र है sonvarsa tola का है। हम बात करेंगे, रणजीत यादव जी हमारे साथ हैं जो निर्दलीय प्रत्याशी के तौर में इस बार चुनावी मैदान में हैं। आरजेडी के नेता थे लेकिन अब कहीं ना कहीं आरजेडी से अलग होकर एक अलग मुहिम बनाए हुए हैं। साथ में अ, कई गाड़ियों का काफिला इनके चल रहा है, सैकड़ों कार्यकर्ताओं के साथ। रणजीत जी, जब आप सड़क पर अब घूम रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं और ये तो आपका क्षेत्र है जहां पर आप खेले कूदे, बचपन पूरा गुजारा है, क्या कुछ उम्मीद है इस बार इस चुनाव में?
निश्चित रूप में देखिए, हम सब दिन जनता के सेवा में एक सेवक के रूप में सब दिन सड़क पर ही है और अभी मुझे कोई नया नहीं लग रहा कि मैं आज सड़क पर हूँ। मैं सब दिन अपने जनता मालिक के सेवा में लगभग 25 वर्षों से लगा हुआ है। टोटल जनता का आशीर्वाद हमारे साथ है और निश्चित रूपेण saharsa vidhansabha से हमारे
खेत खलिहान की ठंडी ठंडी हवा तो काफ़ी सुहानी लग रही है। क्या रणजीत जी के लिए सहरसा सुहानी सीट रहने वाली है?
निश्चित रूपेण अगर जनता का आशीर्वाद रहा और जनता का आशीर्वाद है भी मेरे पास, निश्चित रूपेण ये सुहानी रहेगा ही सहरसा।
कई डगर है, कई राह चल रहे हैं अभी, कई नेता देखिए अलग अलग और काफिला इस तरह का ही लंबा लंबा हुजूम चल रहा है। ऐसे में मैं चाहूँगा रणजीत जी क्या अपील करेंगे सहरसा की जनता से, आम आवा-, आवाम से, और जिस तरह कहते हैं कि जाति बेल्ट, जातिवाद को देखते हुए यहाँ पर वोटिंग होती है, तो उससे बचने के लिए एक अच्छे उम्मीदवार के चयन के लिए।
देखिए, हमें जाति धर्म से कुछ लेना देना नहीं है। हम सिर्फ सहरसा के विकास के मुद्दे पर ये चुनाव लड़ रहे हैं और हमको सभी जाति और धर्म का आशीर्वाद प्राप्त है और सहरसा के विकास के लिए मैं सड़क से सदन तक लड़ता रहूँगा।
खास तौर पर महिलाओं के लिए जिस तरह की व्यवस्था यहाँ पर होनी चाहिए, स्वास्थ्य, शिक्षा और ये सारी चीज़ें जो है, स्वास्थ्य व्यवस्था पर मैं चाहूँगा थोड़ा आप फोकस डालें, क्योंकि सहरसा में कहीं ना कहीं स्वास्थ्य व्यवस्था काफ़ी पिछड़ा हुआ है, सब लोग अपनी अपनी रणनीति बनाए हुए हैं। ऐसे में रणजीत जी को अगर यहाँ से विजयश्री मिलता है तो स्वास्थ्य को किस तरह से आप लोग किस आकलन पर ले जाएंगे?
पहले तो ये जान लीजिए, सहरसा समस्याओं का शहर है। स्वास्थ्य ही नहीं, स्वास्थ्य की तो जो व्यवस्था है वो सबसे बिहार में अगर लच्चर है तो वो सहरसा का है। चूँकि यहाँ एक एम्स निर्माण के लिए हम लोगों ने संघर्ष किया था, लेकिन एम्स भी यहाँ नहीं बन पाया जो दरभंगा में बना। हम सहरसा के जो स्वास्थ्य व्यवस्था है वो पूरी तरह से चौपट है, चाहे वो सड़क हो, शिक्षा हो, कोई कहे न कि सहरसा समस्याओं का शहर है। और सबसे इसकी प्रमुख समस्या है जो जाम की समस्या है सहरसा में, लगभग 25 वर्षों में 4 बार शिलान्यास ओवरब्रिज का हुआ है, लेकिन क्या कारण है कि ओवरब्रिज का निर्माण अभी तक नहीं हो पाया है? निश्चित रूप में जहाँ ये यहाँ के जो प्रतिनिधि हैं वो विकास के प्रति सब दिन उदासीन रहे हैं। और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि अगर हम जनता का आशीर्वाद मुझे मिला तो इन समस्याओं के लिए मैं सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष करूँ।
रणजीत जी वही नेता जो आपके भी आदर्श माने जाते थे और कल महिषी पहुँचने वाले हैं, मोदी जी आने वाले हैं, ऐसे में जनता को कहीं ना कहीं बताने की कोशिश होगी, उपलब्धियाँ गिनाने की कोशिश होगी, तो आप किस तरह जनता को समझाने की कोशिश करेंगे कि इनके छलावे से दूर रहें?
देखिए, हम माननीय लालू प्रसाद जी को अपना आदर्श मानते हैं, अपना नेता आज भी मानते हैं और मानते रहेंगे।
आज भी मानते हैं।
लेकिन सहरसा में जो उनकी जो कैंडिडेट का चयन किया वो राष्ट्रीय जनता दल के जो डिवोटी कार्यकर्ता है उसको इग्नोर करके पैराशूट उम्मीदवार को उतारा गया यहाँ पर, जिससे तमाम जो हमारे वर्कर हैं और यहाँ की जो जनता है सब नाराज़ है, क्योंकि उनकी सेवा सहरसा में कभी रहा ही नहीं है, जनता के बीच में कभी रही ही नहीं है। और इसी मुद्दा को लेकर हम राष्ट्रीय जनता दल से अलग होकर राष्ट्र अपना उम्मीदवारी निर्दलीय के रूप में पेश किए हैं। और अगर सर तेजस्वी यादव जी 10 लाख नौजवानों को नौकरी देने की बात पर कायम रहते हैं तो अगर हमें जनता का आशीर्वाद मिला तो हम तेजस्वी यादव को ही मुख्यमंत्री बनाएंगे।
एक एक सवाल और काफ़ी महत्वपूर्ण, आपने कहा कि सहरसा समस्याओं का शहर है, तो ऐसा तो है नहीं कि यहाँ जनता प्रतिनिधि को नहीं चुनती रही या विधायक नहीं बनाती रही। ऐसे में कैसे भरोसा करे जनता, किस उम्मीदवार पे भरोसा करे या आप ही पे करे तो क्यों करे? और सवाल ये भी कि जब गद्दी मिल जाती है तो शायद सारी समस्याएं एक जगह रह जाती है, नेताजी भूल जाते हैं कि हमें काम क्या करना है। तो क्या रणजीत जी भी बदलाव कर लेंगे वो, या रणजीत जी जैसे आज सड़क पे दिख रहे हैं वैसे ही आने वाले समय में भी सड़क पर दिखेंगे?
देखिए, जो भी उम्मीदवार खड़ा है यहाँ, चाहे वो भाजपा से हो या निर्दलीय हो या आरजेडी हो, सबको लोगों ने एक बार देख लिया है। और इस बार हम अपील करते जब सबको देखा एक बार, रणजीत यादव को एक बार देख के आप परखिए। और अगर हम विकास में सहरसा के समस्याओं के लिए संघर्ष में पीछे रहेंगे तो फिर दूसरे बार वोट मांगने नहीं आएंगे।
समस्याओं के शहर सहरसा में जिस तरह रणजीत यादव बता रहे हैं कि इस बार अलग बदलाव के लिए हम लोग चल रहे हैं और रणजीत यादव को उम्मीद है, जिस तरह देखेंगे युवाओं का युवाओं का जो हुजूम यहाँ पर दिखेगा रणजीत जी के साथ, पूरा खेत खलिहान वाला माहौल है, अगल बगल में गांव है, ग्रामीण क्षेत्र भी ग्रामीण क्षेत्र भी है। और ऐसी परिस्थिति में रणजीत जी को लग रहा है, ऐसी परिस्थिति में रणजीत जी को लग रहा है कि इस बार यहाँ पर चाहे महिलाएं हो, पुरुष हो या युवा हो, उनका साथ इनको मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात जो है, क्या सहरसा पुनः समस्याओं का शहर ही बनने जा रही है या इस बार जनता बदलाव के मूड में है? जनता को चाहिए कि एक अच्छे उम्मीदवार को यहाँ से चयन कर विधानसभा भेजे, जो सदन में यहाँ की समस्याओं के साथ साथ यहाँ के विकास के लिए अपनी बातों को बुलंदियों से रख सके। और रणजीत जी की जो पर्सनल छवि है वो इस क्षेत्र में कहीं ना कहीं इन्हीं सब चीज़ों के लिए जानी जाती है। लेकिन देखना है कि आखिर यहाँ की जनता का मूड किस ओर बनता है और किसे यहाँ का विधायक यहाँ की जनता बताती है। फिलहाल आप देखते रहिए कैमरा पर्सन बालकिशन के साथ mobile news 24 अभिषेक कुमार।